प्रिशा से एक इच्छा पूरी करवानी थी कि उसे प्रिशा के जैसे ही एक क्यूट सी सुन्दा सी बेटी चाहिए लेकिन कहते हैं कि वक्त को शायद कुछ औरी मंजूर था इसलिए इन दोनों के बीच में इतना सारा गैप आ गया कि प्रिशा ने उसकी खुआहिश पूरी क रहा लेकिन लगता है कि अब दुख भरे दिन बीट गए हैं और अब रुद्राक्ष प्रिशा के जिंदगी में खुशियों के दिन आ चुके हैं क्योंकि रुद्राक्ष कर सपना एक हैपी फैमिली का होने वाला है कंप्लीट और सब कुस्त से ही हो जाने के बात में रुद रुद्राक्ष अपने दोनों बच्चों के साथ मिल कर अपनी फैमिली टाइम स्पेंड करते हुए नजारा रहे हैं और कैसा होगा इनका यह आने वाला एपिसोड कर दो का आप देखिए हमारे इस खास रेपोर्ट में हुआ है झाल झाल